हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका sarahomescienceeducation में। आज का जो हमारा टॉपिक है ये है textile से, और textile में हम क्या देखेंगे, विभिन्न अवस्थाओं के अनुसार rangai करना। Rangai का जो हमारा चैप्टर हुआ वो हुआ कंप्लीट। उसके बाद हमें क्या देखना है, हमें देखना है अब कि rangai कैसे करते हैं, किस अवस्था में किस तरह की डाई का यूज करते हैं, कैसे हमें करना चाहिए, ये हम देखेंगे। क्या हमें देखना है आज रेशे की अवस्था में, उसके बाद रेशे से ब-, क्या बनता है, धागा बनता है, उस अवस्था में कैसे होता है। फिर धागे के बाद क्या बनता है, कपड़ा बनता है, जिसे फैब्रिक कहते हैं। पीस पे उसकी rangai होती है, किस टाइप की होती है, इसको हम देखेंगे। इसके अंतर्गत क्या क्या आता है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। और क्या देखना है आज हमें, डाई की टर्मिनोलॉजी को देखना है, डाई की शब्दावलियों को देखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या देखना है हमें, डाई की टर्मिनोलॉजी को देखना है आज। आज क्या देखना है, डाई की टर्मिनोलॉजी, और देखना है इसके बारे में कि इसके अंतर्गत क्या-क्या आते हैं। यहाँ से क्वेश्चन मैच करने के लिए पूछा गया है और ऑप्शन में भी क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, ऑप्शन में टिक लगाने के लिए और मैच करने वाले क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं, लेट ना करते हुए फटाक से स्टार्ट करते हैं हम अपनी क्लास को, क्योंकि बहुत कम टाइम बचे हैं हमारे पास अब एग्जाम के लिए, तो जल्दी जल्दी हम कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे। क्या देखना है हमें, अवस्था के अनुसार rangai, और ये कौन सा, अ, पार्ट है हमारा, तो हम बताएंगे कि textile का है। कौन सा पार्ट है ये, textile का पार्ट है। हमें देखना है विभिन्न अवस्थाओं के अनुसार rangai करना, किस अवस्था में कैसी rangai होती है और किस अवस्था में कौन सी rangai आती है, ये हमें देखना है। पहला क्या देखेंगे हम, रेशों की अवस्था में। इसको जो अवस्था है, यहाँ पे मैं अवस्था लिख देती हूँ। अवस्था में हम क्या दिख-, लिख देते हैं, यहाँ पे क्या क्या इम्पोर्टेंट है मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि किस अवस्था में कौन सी rangai आ रही है, उसके नाम हमें याद करना है। दूसरा टर्मिनोलॉजी को पूरा याद करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। यहाँ से मैच वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऑप्शन वाले क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। ये दो चीज़ आपके इम्पॉर्टेंट है, यहाँ पे मेन पॉइंट है दोनों। अब पहले हम क्या लिख देते हैं, स्टेज, जिसे हम क्या कहते हैं, अवस्था लिख देते हैं। अवस्था में क्या आएगा हमारा, तीन स्टेज आते हैं। धागे का निर्माण हमने देखा, यार्न कंस्ट्रक्शन हम देख रहे थे ना, उसमें हमने क्या देखा, इसकी तीन अवस्था होती है। पहला क्या होता है, पहले तो रेशे की अवस्था आती है। पहला क्या है, रेशे की अवस्था। दूसरे में हम क्या लिखेंगे, धागे की अवस्था, जिसे हम यार्न कहते हैं, धागे की अवस्था। और तीसरा क्या है, तीसरा है हमारा कपड़े की अवस्था।
कपड़े की अवस्था। पहला क्या देखना है? पहला देखना है हमें रेशे की अवस्था, दूसरा यार्न की अवस्था या फिर धागे की अवस्था, और तीसरा क्या है? कपड़े की अवस्था। इसे हम क्या कहते हैं? जो रेशे की अवस्था होती है इसमें क्या कहा जाता है? इसमें रॉ मटेरियल का यूज किया जाता है। रॉ मटेरियल मीन्स क्या होता है? कच्चे माल की rangai की जाती है। किसमें की जाती है? रेशे की अवस्था में। फाइबर में क्या किया जाता है? फाइबर में हम क्या करते हैं? रॉ मटेरियल को डाई करते हैं। रॉ मटेरियल मीन्स क्या बोलेंगे हम? कच्चे माल की rangai। क्या करते हैं इसमें? कच्चे माल की माल की rangai, उसे हम क्या कहते हैं इंग्लिश में? रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल किसे कहते हैं? कच्चे माल की rangai। और ये होता किसमें है, किस स्टेज में होता है? तो हम बताएंगे कि रेशे के स्टेज में क्या होता है, रॉ मटेरियल को डाई किया जाता है। दूसरा क्या देखना है हमें? यार्न की rangai, यार्न डाई को देखना है। यार्न डाई मीन्स क्या होता है? धागे की अवस्था, धागे का स्टेज। इसमें क्या करते हैं? यार्न या स्किन लच्छियों का यूज किया जाता है। इसमें rangai के लिए हम क्या करते हैं, मैं यहाँ से अलग कर दे रही हूँ, नहीं तो एक में मिल जाएगा तो आप लोगों को कंफ्यूजन होगा। धागे की अवस्था में क्या किया जाता है? यार्न, यार्न मीन्स जानते हो आप लोग, धागा होता है। स्किन, स्किन इसे हम क्या कहते हैं? स्किन मीन्स क्या होता है? लच्छियों की अवस्था, लच्छियों की अवस्था। लच्छियों की अवस्था में rangai कहाँ पे किया जाता है? तो धागे की अवस्था में, धागे की स्टेज में। और लच्छी मीन्स आप लोग जानते ही होंगे लच्छी क्या होती है। तो आप लोगों ने ऊल को देखा होगा, ऊल जब आता है तो वो लच्छी में रहता है। ऊल जब हम मार्केट से लेके आते हैं वो तो क्या होता है, वो इस प्रकार से रहता है ना, गोल गोल रहता है, उसमें हम पैर को फंसाकर फिर उसका गोला बनाते हैं। आजकल तो गोले भी आने लगे, लेकिन ज़्यादातर हमें क्या मिलता है, ऊन की लच्छी मिलती है, जो मार्केट में नहीं, मतलब डिब्बे वाला ऊन अगर हम ना लें तो अगर हम ऐसे ही नॉर्मल ऊन ले जो बेचने वाले आते हैं गलियों में, मार्केट में आते हैं, उनसे अगर हम ऊन लेंगे तो कैसा ऊन लेके आते हैं, वो लच्छी वाला लेके आते हैं। और लच्छियों को हम दोनों पैर में फंसा के या किसी भी चीज़ में फंसा कर क्या करते हैं, उसकी गोली बनाते हैं। इस टाइप का होता है, इसके बीच में हम डाल देते हैं कुछ, उसके बाद हम गोली बना लेते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, लच्छी कहते हैं। तो लच्छियों की rangai किस में होती है? धागे के स्टेज में होती है। अगला क्या है, कपड़े की अवस्था में क्या होता है, पीस डाई होता है। Piece dye, piece dye means क्या होता है? फैब्रिक, फैब्रिक डाई होता है, मतलब कपड़े, जो कपड़े बुन जाते हैं, इसमें तो धागे की अवस्था में लच्छियों में किया जाता है, बट जब कपड़े की स्टेज आती है, फैब्रिक की स्टेज आ जाती है, तो उसमें हम क्या करते हैं, उसमें कपड़े की बुनाई हो जाती है और पूरे के पूरे फैब्रिक को ही रंगा जाता है, पूरे के पूरे कपड़े को रंगा जाता है, पीस को रंगा जाता है, पीस डाई होता है, उसको हम क्या कहते हैं, कपड़े का स्टेज कहते हैं।
अब हम क्या देखेंगे, अब हम एक एक को देखते चलेंगे। रेशे की अवस्था, फिर धागे की अवस्था, फिर कपड़ों की अवस्था में कौन-कौन सी डाई आती है। उसके बाद हम क्या देखेंगे, डाई की टर्मिनोलॉजी को देखेंगे, डाई की शब्दावलियों को देखेंगे। पहले देख लेते हैं हम कि इसमें क्या होता है। जो रेशे की अवस्था की डाई होती है ये कैसी होती है, ये पक्की होती है और टिकाऊ होती है। ये कैसी होती है, पक्की होती है और क्या होती है, टिकाऊ होती है। जहाँ भी पक्का शब्द लग जाए वहाँ से हमें क्या मतलब होता है, पक्का कहीं भी हम देख लें, जो कि textile में अगर हमें पक्का शब्द देखने को मिल जाए फैब्रिक में, तो हम वहाँ पर क्या समझेंगे कि इसका रंग भी अच्छा होगा, इसकी मजबूती भी अच्छी होगी, ये टिकाऊ भी होगा, इस पर प्रकाश का प्रभाव नहीं पड़ेगा। मतलब पक्के से यही मतलब होता है यहाँ पर, और ये सिर्फ textile में होता है। धागे की अवस्था में क्या होता है, धागों को रंगते हैं। धागे की अवस्था में हम क्या करते हैं, धागे को रंगते हैं। और तीसरा क्या है हमारा, कपड़े की अवस्था, कपड़े की स्टेज। इसमें क्या किया जाता है, जो कपड़े की स्टेज है ना, इसको क्या करते हैं हम, मांग के अकॉर्डिंग ही rangai करते हैं। कैसे करते हैं, कपड़े की अवस्था में पीस डाई में, इसको समझने के लिए बेस्ट एग्जाम्पल है, आप लोग, आप लोगों ने करवाया भी होगा। जैसे हम क्या करते हैं, हम, हमने कुर्ती ले ली अलग से, उसके बाद हमने कुर्ती ले ली, कोई कुर्ती हमें पसंद आई, उसको हम क्या करते हैं मार्केट से ख़रीद लिए। अब क्या करना है, हमें उस कलर का हमें दुपट्टा चाहिए और उस कलर का दुपट्टा हमें मिल नहीं रहा, तो हम क्या करेंगे, जहाँ पे rangai होती है, डाई क्लीनिंग जहाँ पे किया जाता है, तो लोग कहेंगे कि एक नॉर्मल दुपट्टा ले लीजिए, एक वाइट कलर का, किसी भी कलर का ले लीजिए, उसे क्या कर लीजिए आप डाई करवा लीजिए। आप लोगों ने सुना भी होगा, आप लोगों ने करवाया भी होगा। तो वही क्या होती है कपड़े की अवस्था, मतलब इसमें क्या होता है, मांग के अनुसार, जिस अनुसार से मार्केट में या फिर लोगों के जो कस्टमर होते हैं उनके जिस तरीके की जो rangai, जिस कलर का मांग रहता है, उस हिसाब से कौन सा कपड़ा किया जाता है, कौन सी rangai की जाती है, तो हम क्या बताएंगे, कपड़े की स्टेज की rangai उसमें की जाती है। इसमें मांग के अनुसार रंगा जाता है, मांग के अनुसार, मांग के अनुसार rangai किसमें की जाती है, कपड़े के स्टेज में। अब आप लोगों के ये समझ में आ गया होगा कि किसी भी कलर का फैब्रिक हो उसे हम मन चाहा कलर का करवा सकते हैं। यही किसमें हो जाता है, फैब्रिक की अवस्था में, मतलब कपड़ों की स्टेज में। अब हमें क्या देखना है, अब हमें एक एक करके समझना है अच्छे से, और यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम टाइम में। ये तो हमने तीन देखा कि तीन स्टेज होते हैं इसके। अब हम देखते हैं फर्स्ट स्टेज में क्या आता है। पहले तो हम देखते हैं रेशे की अवस्था में, रेशे की अवस्था, रेशे की अवस्था फर्स्ट पार्ट हम देख रहे हैं इसका, अभी हमें तीनों को देखना है, बट अभी क्या करना है हमें एक एक को अच्छे से डिटेल में समझते हुए हम चलेंगे। इसमें क्या नेम आते हैं, किसके अंतर्गत किस फैब्रिक को रखा गया है, कौन सी डाई होती है। पहला क्या देखना है हमें, रेशे की स्टेज में, रेशे की अवस्था में देखना है। इसमें कितने तरीके का आता है, इसमें हम बताएंगे तीन प्रकार की डाई को यूज किया जाता है। इसमें कितने आते हैं, तीन आते हैं। पहला है टॉप डाई, टॉप डाई पहला क्या है, पहला है टॉप डाई, दूसरा है डॉप डाई, डॉप डाई, और तीसरा क्या है, तीसरा है स्टॉक डाई, स्टॉक डाई। रेशे की अवस्था में कितने डाई का यूज किया जाता है, हम बताएंगे तीन का यूज किया जाता है। पहला है टॉप, दूसरा है डॉप और तीसरा क्या है, स्टॉक है। टॉप में किसका प्रयोग करते हैं, वर्स्टेड ऊनी को रंगते हैं। इसमें क्या करते हैं, वर्स्टेड ऊनी को रंगते हैं, वर्स्टेड ऊनी को रंगते हैं। वर्स्टेड ऊनी मीन्स क्या होता है, हाई क्वालिटी का ऊल जो होता है, हाई क्वालिटी ऊल जो होता है उसी को हम क्या कहते हैं, वर्स्टेड कहते हैं। वर्स्टेड ऊनी को किस में रंगते हैं, तो हम क्या बताएंगे, टॉप डाई में। और टॉप डाई आता किसके अंतर्गत है, तो हम बताएंगे रेशे की स्टेज में आता है ये। अगला क्या है, डॉप डाई है। डॉप डाई के अंतर्गत क्या आता है, इसमें क्या लिखना है हमें, कृत्रिम जगत के रेशों को लिखना है। इसमें क्या लिखना है, कृत्रिम जगत के, कृत्रिम जगत के रेशे, कृत्रिम जगत के रेशे को किसमें लिखा जा, किसमें डाई किया जाता है, डॉप डाई। और कृत्रिम जगत से क्या मतलब होता है कि मैं मतलब केमिकल यूज करके जो मैन मेड फाइबर होते हैं उनका प्रयोग किसमें किया जाता है, डॉप डाई में। इसमें केमिकल का यूज किया जाता है, कृत्रिम जगत का उसे ही कहते हैं। अगला क्या है, स्टॉक डाई। स्टॉक में क्या प्रयोग किया जाता है, प्राकृतिक जगत के रेशों का प्रयोग किया जाता है। इसमें क्या किया जाता है, प्राकृतिक जगत का, जगत का रेशा प्रयोग करते हैं। मतलब प्राकृतिक जगत से बने कपड़ों का प्रयोग किया किसमें किया जाता है, तो हम बताएंगे स्टॉक डाई में प्रयोग किया जाता है। I hope ये तीनों आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। और यहाँ से क्वेश्चन भी पूछा जाता है, रेशे की स्टेज में हम क्या बताएंगे, तीन आते हैं, टॉप, डॉप और स्टॉक। टॉप में क्या किया जाता है, हाई क्वालिटी के जो ऊल होते हैं उनको रंगा जाता है। दूसरा क्या है, डॉप। डॉप में क्या कर, किया जाता है, मैन मेड फाइबर की rangai की जाती है, केमिकल का यूज करके जो बनाते हैं जो उसे रंगा जाता है। और तीसरा क्या है, स्टॉक। स्टॉक में क्या करते हैं, प्राकृतिक जगत से बने जो फैब्रिक होते हैं उनकी rangai की जाती है। अगला आ जाता है धागे की अवस्था।
दूसरा हम देखते हैं अब, बस हमें इस यहाँ पर शॉर्टकट में देखना है कि क्या मेन है क्या मेन नहीं है। और बुक आप पढ़ोगे तो बुक में पूरा पोथी पन्ना पलटना पड़ेगा, ढेर सारे पॉइंट दिए गए हैं वहाँ पे, बट यहाँ पे हमें मेन मेन पॉइंट को देखते हुए चलना है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट होंगे। अगला क्या देखना है हमें, धागे की अवस्था। ये देखो, फिर इसकी यही नौटंकी, जैसे कल हो रहा था ऐसे आज भी हो रहा है। इसमें आजकल मार्कर भी फैशन दिखाने लगे हैं, है ना। क्या देखना है हमें, धागे की स्टेज देखना है, धागे की स्टेज, धागे की अवस्था। धागे की अवस्था में क्या रंगा जाता है, लच्छियों को रंगा जाता है, स्किन को रंगा जाता है, यार्न को रंगा जाता है। और इसमें आता क्या है तो हम क्या बताएंगे, सूती और लीलन का प्रयोग किया जाता है। इसमें किसका प्रयोग किया जाता है, सूती का, और किसका किया जाता है, लीलन का। सूती और लीलन का प्रयोग किसमें किया जाता है, धागे की स्टेज में। और धागे की स्टेज में लच्छियों का प्रयोग किया जाता है, लच्छी को रंगते हैं, धागे को रंगते हैं। इसमें क्या है, धागे की स्टेज में बस हमें इतना ही देखना। अगला है कपड़ों की अवस्था में rangai. धागे की स्टेज में हमें इतना ही देखना है। अब अगला क्या देखना है हमें, हमें देखना है कपड़े की अवस्था में rangai. तीसरा है कपड़े की अवस्था में rangai. कपड़े की अवस्था में rangai जो होती है ये कितने टाइप की होती है ये हमें देखना है। पहला तो आ गई जिग डाई। पहला क्या आ गया इसके अंतर्गत, जिग डाई। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें मशीनों का यूज किया जाता है। और इसमें आता क्या है तो हम बताएंगे कृत्रिम जगत के कपड़ों के लिए प्रयोग किया जाता है जिग डाई। और इसमें क्या किया जाता है, इसमें मशीनों का यूज किया जाता है डाई करने के लिए। इसमें क्या आता है, क्या बताएंगे हम, इसमें कृत्रिम जगत के कपड़ों के लिए किया जाता है, कृत्रिम जगत के कपड़ों के लिए, कपड़ों को रंगने के लिए। कृत्रिम जगत के कपड़ों को रंगने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, हम बताएंगे जिग डाई। और जिग डाई आता किसमें है, तो कपड़े की स्टेज में आता है, कपड़े की अवस्था की rangai में आता है। ये तो पहला हो गया। दूसरा हमें देखना है इसके अंतर्गत, अभी हम क्या देख रहे हैं, कपड़ों की स्टेज को देख रहे हैं। दूसरा क्या है, क्रॉस डाई। क्रॉस डाई क्रॉस डाई में क्या होता है, इसमें दो अलग अलग रेशों को रंगा जाता है। क्रॉस डाई थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये हटके है, थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा आपको। जो क्रॉस डाई है इसमें क्या होता है, इसमें दो फाइबर को एक साथ रंगा जाता है। क्या किया जाता है क्रॉस डाई में, यहाँ पे मैं दो फाइबर ले लेती हूँ पहले, फिर रंग के आप लोगों को दिखाऊंगी। दो फाइबर ले लेती हूँ, ये दो मार्कर हैं मेरे, ये दो फाइबर आप लोग समझ लो हैं। अब इसी को मैं क्रॉस डाई करके आप लोगों को बताऊंगी। क्रॉस डाई में क्या किया जाता है, पहले दो फाइबर को ले लिया जाता है ना, ये दो फाइबर हैं, दो फाइबर को क्रॉस डाई में ले लिया जाता है। उसके बाद इनको एक साथ रंगा जाता है। क्या किया जाता है, इनको रंगने के लिए क्या होता है, इनको एक साथ रंगा जाता है। बट क्या होता है, जब ये दो फाइबर हैं और दो तरीके से बने हुए हैं, ये दो फाइबर एक ही नहीं रहते हैं, ये दो अलग-अलग फाइबर होते हैं, इनको रंगा एक साथ जाता है, लेकिन जो कलर इस पर डलता है अलग-अलग फाइबर होने की वजह से क्या होता है कि इनमें जो कलर डलता है ना उसमें असमानता आ जाती है। मतलब एक ही कलर हमें, हमें दिखाई देगा, एक ही कलर हमें दिखाई देगा, लेकिन कोई डिम हो जाएगा और कोई क्या हो जाएगा, डार्क दिखाई देगा। बस इतना ही दिखता है हमें, कोई डार्क दिखता है और कोई लाइट दिखता है। अभी देखना, ये दोनों ब्लैक कलर है ना, देखो मैंने दो फाइबर ले लिया, ये तो एकदम से, एक सेकेंड आप लोग रुको, मेरा जो इंक है इस बार का ना बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम कर रहा है इंक, पता नहीं कैसा कलर आया है इसका कि कलर इस पर दिख ही नहीं रहा है। ब्लैक वाला, ब्लैक वाला इंक बहुत बेकार आ गया है इस बार का। हमें क्या देखना है, हमें देखना है क्रॉस डाई। और क्रॉस डाई में हमने क्या कहा है आप लोगों से कि दो फाइबर लेते हैं, दो अलग-अलग रेशो को लेते हैं। ये ध्यान रखना आप लोग कि क्या करते हैं, दो अलग-अलग रेशो को लेते हैं, रंगते एक साथ हैं, और रंगने के बाद उसमें क्या होती है, असमानता दिखाई देती है। और असमानता किस वजह से होती है, क्योंकि वो जो दो, दो फाइबर होते हैं वो अलग-अलग तरीके से बने होते हैं और उसमें कलर को सोखने का अलग-अलग गुण होता है, तो क्या होता है उसमें असमानता दिखाई जाती है। एक जो है हमें कलर कैसा दिखता है, एक हमारा जो फाइबर है वो कैसे दिख-, दिखेगा, एक फाइबर हमारा डार्क कलर का दिखेगा, ये मान लो ये क्या है, ये डार्क कलर का दिखेगा, रहेगा एक ही कलर का, लेकिन उसमें लाइट और डार्क दिखेगा। क्यों दिखेगा, क्योंकि वो दो अलग-अलग जगत के रेशे रहते हैं। और ये क्या हो गया, ये हमारा दूसरा फाइबर हो गया। ऐसे ही समझ लो, बट मैं नहीं समझा पाऊंगी क्योंकि मेरे जो ब्लैक वाले हैं वो काम नहीं कर रहा, ब्लैक वाला इंक बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है, पानी जैसा लग रहा है। देखो आप लोग, बिल्कुल भी नहीं काम कर रहा है ये, ये देखो है ना, बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा। तो ऐसे ही आप लोग समझ लो कि मान लो कि ये क्या है, ये डार्क हो गया और ये दूसरा क्या है, ये लाइट हो गया। दिखेगा एक ही कलर, लेकिन इसमें असमान, असमानता दिखेगी। ये एक क्या दिखेगा, डार्क कलर दिखेगा हल्का सा, और ये क्या होगा, एक लाइट कलर दिखेगा, और रहेगा एक ही कलर, एक ही साथ रंगे जाते हैं। ये इसमें देखना है हमें। ओके, आप लोगों के समझ में आ गया होगा आई होप। क्या करना है इसमें, इसमें क्या है, क्रॉस डाई में क्या होता है ये देखना है हमें। दो अलग अलग रेशों को रंगा जाता है और उस rangai में जो असमानता दिखाई जाती है, इसमें क्या होता है, दो अलग अलग, दो अलग अलग रेशों को, रेशों को रंगा जाता है और उसमें जो असमानता दिखाई देती है, असमानता दिखाई देती है, असमानता दिखाई देती है, उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम क्रॉस डाई कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, क्रॉस डाई कहते हैं। फिर से एक बार देख लीजिए, क्रॉस डाई किसे कहते हैं। तो मैंने आप लोगों को बताया कि दो अलग-अलग जगत के फाइबर को ले लेते हैं हम और उस पर जो rangai करते हैं, एक ही बार में कलर को डालते हैं, एक ही जैसा कलर डालते हैं। लेकिन क्या होता है, दो अलग-अलग जगत की, जगत के रेशे होने की वजह से उसमें जो रंगों को सोखने का गुण होता है, रंगों को चढ़ने का जो गुण होता है, वो क्वालिटी जो होती है वो अलग-अलग होती है। इसीलिए उसमें क्या होता है, एक ही कलर के रंग दिखाई देंगे हमें, एक ही रंग दिखाई देगा, लेकिन थोड़ा सा डार्क दिखाई देगा और थोड़ा सा लाइट दिखाई देगा। यही क्या होता है, यही rangai को हम क्या कहते हैं, क्रॉस डाई कहते हैं। आई होप कि आप समझ में आ गया होगा अच्छे से, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, थोड़ा सा माइंड लगाना पड़ेगा बस। अब क्या देखेंगे, यूनियन या फिर संयुक्त डाई। तीसरा क्या है, यूनियन, जिसे हम क्या कहते हैं, संयुक्त डाई कहते हैं। संयुक्त डाई जिसे हम क्या कहते हैं, यूनियन डाई कहते हैं। संयुक्त डाई को क्या कहते हैं, union dye, union dye, union dye या फिर संयुक्त डाई। इसमें क्या किया जाता है, जैसे आपन ने देखा क्रॉस डाई को देखा कि दो अलग अलग जगत के रेशों को लेकर एक साथ rangai की जाती है, उसमें असमानता दिखाई देती है। ये तो क्रॉस डाई का हो गया, बट अगर हम संयुक्त डाई या यूनियन डाई को देख रहे हैं तब क्या होगा इसमें? इसमें भी दो अलग अलग रेशों को लिया जाता है, rangai एक साथ की जाती है, लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें हम फर्क नहीं कर पाएंगे, मतलब इसमें बिल्कुल भी असमानता दिखाई नहीं देती है, अंतर नहीं होता है, बस यही इतना होता है क्रॉस डाई और यूनियन डाई में। क्रॉस डाई में आपको असमानता दिखाई देगी, बट जो यूनियन डाई है इसमें असमानता नहीं दिखाई देगी, और इसमें भी दो अलग-अलग जगत के रेशों को लेकर एक साथ rangai की जाती है, बस इसमें कोई भी अंतर नहीं होता है। क्या लिखेंगे हम? दो अलग-अलग, दो अलग-अलग रेशों को, रेशों को रंगते हैं, लेकिन इसमें असमानता नहीं होती है, लेकिन इसमें असमानता नहीं दिखती। यही क्या होता है? यही होता है संयुक्त डाई या यूनियन। यूनियन और क्रॉस डाई सिमिलर है। यूनियन डाई में समानता नहीं दिखती है, सॉरी समानता रहती है इसमें, मतलब असमानता नहीं दिखती है। वहीं पर जो क्रॉस डाई है इसमें क्या होता है, असमानता दिख जाती है। बस इतना ध्यान रखना है। अब अगला क्या देखना है हमें? अगला देखना है रील डाई, जिसे बैक डाई भी कहते हैं। रील डाई, रील डाई जिसे क्या कहते हैं, बैक, बैक डाई। और रील को आप लोग समझते हो ना, जो रियल में जो रील होता है ना, धागों का जो रील बना वाला आता है ना, वही होता है रील डाई या फिर बैक डाई जिसे हम कहते हैं। इसमें क्या होता है, हल्के वजन के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग क्या किया जाता है, इसका प्रयोग हल्के वजन के, के लिए किया जाता है। बस आपको मेन मेन पॉइंट को ध्यान देना है। रील डाई या बैक डाई का यूज कहाँ पर करते हैं, अगर मैच करने के लिए आ गया या ऑप्शन में पूछ लिया गया तो हमें पता रहेगा कि हल्के वजन के लिए हम किसका किस डाई का यूज करते हैं, तो हम बताएंगे रील डाई या फिर बैक डाई, दोनों एक ही होता है। अगला, अगला है टाई एंड डाई, जिसे हम बंधेज कहते हैं। इससे तो सब वाकिफ हो गए, सबको पता होगा, इसको तो बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बट बताना तो है मुझे। जब हम पढ़ रहे हैं तो पूरा क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे अपन। क्या देखना है अब हमें, देखना है tie and dye, tie and dye जिसे क्या कहते हैं, जिसे बंधेज कहते हैं।
और इसमें कैसे किया जाता है, कपड़ों को बांध कर डिज़ाइन दी जाती है, उसके बाद कलर किया जाता है। ये सबको पता होगा, चने बांधे जाते हैं, सिक्के बांधे जाते हैं, कैसा कैसा आकार देते हैं लोग, जिसको जैसा देना रहता है, इसमें बांध कर दी जाती है। उसके बाद क्या किया जाता है, rangai कर दी जाती है। और ये की किस पर जाती है, तो सूती, रेशमी और ऊन पर की जाती है। किस पर की जाती है, सूती पर की जाती है, सूती पर, ऊनी पर, और किस पर की जाती है, रेशमी वस्त्रों पर, वस्त्रों पर की जाती है। और जितने भी होम साइंस के स्टूडेंट हैं, ये इनका प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल में हुआ होगा। टाई एंड डाई तो हम लोगों ने, हम मैंने तो बनाया था भाई, टाई एंड डाई का दुपट्टा भी बनाया, साड़ियाँ भी बनाई थी हम लोग, हमारे यहाँ प्रैक्टिकल में हुआ था ये। तो चने बांध के या फिर सिक्के बांध के हम लोगों ने किए थे, इसका यूज़ हम लोग कर चुके हैं और बहुत ही अच्छा लगता है। ये क्या होता है, इसका आकर्षण उभर के आता है, ये सुंदरता का केंद्र बन जाता है जब इसके सारे कलर वगैरह हो जाते हैं। तो इसी के, इसी को क्या कहते हैं, टाई एंड डाई। आप लोगों ने भी किया होगा, किन किसने किसने इसका प्रयोग किया है, इसको प्रैक्टिकल में यूज़ किया है, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कौन-कौन टाई एंड डाई को यूज किया है, बनाया है। अगला हम क्या देखेंगे, निरंतर मशीन द्वारा rangai, ये लास्ट है। क्या है, निरंतर मशीन द्वारा, द्वारा rangai. एक एक पॉइंट को आप लोग ध्यान से देखिएगा। निरंतर मशीन द्वारा rangai में क्या होता है, अधिक लंबे और बड़े रेशों के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। निरंतर मशीन द्वारा rangai क्या होता है, अधिक लंबे, अधिक लंबे और कहाँ पर किया जाता है इसका प्रयोग, और अधिक लंबे और बड़े रेशों के लिए, और बड़े रेशों के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग हम कहाँ पर करते हैं, अधिक लंबे और बड़े रेशों के लिए किसका प्रयोग करते हैं, मशीन द्वारा rangai का प्रयोग करते हैं। अब ये क्या हुआ, ये तो हमारा डाई कंप्लीट हुआ, बट अभी हमारा जो चैप्टर है वो कंप्लीट नहीं हुआ है। अब हम क्या देखेंगे, अब हम डाई के कंपोनेंट को देखेंगे, डाई के घटक को देखेंगे, उसके बाद हम डाई के क्या देखेंगे, टर्मिनोलॉजी को देखेंगे। यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। अभी हमें दो मेन मेन पॉइंट को देखना है। आप लोग बस पढ़ते चलो, पढ़ते चलो, है ना, अभी जिम्मेदारी बहुत बड़ी है। क्या करना है, डाई के घटक देखना है, कंपोनेंट ऑफ डाई देखना है, मतलब डाई के घटक।
कंपोनेंट ऑफ डाई देखना है। इसको, इसके कितने भाग हैं डाई के घटक कितने हैं, तो हम बताएंगे डाई, डाई के दो घटक हैं, दो कंपोनेंट है। पहला क्या है? क्रोमोफोर। पहला क्या है? क्रोमोफोर। ये क्या है? ये दोनों डाई के घटक हैं, डाई के कंपोनेंट हैं। दूसरा क्या है? एक्सोक्रोम। एक्सोक्रोम ये याद रखना है आपको। ये क्या है? ये दोनों डाई के कंपोनेंट घटक हैं। पहला क्या है? क्रोमोफोर, दूसरा है एक्सोक्रोम। क्रोमोफोर क्या करता है? रंग को निर्धारित करता है। ये प्रकाश में रंग को निर्धारित करता है कि ये किस कलर का दिखेगा। क्रोमोफोर क्या करता है? प्रकाश में रंग का निर्धारण करता है कि इस पर प्रकाश पड़ने के बाद ये किस कलर का दिखेगा। तो हम इसमें क्या बताएंगे? क्रोमोफोम में क्या बताएंगे हम? रंग को निर्धारित करता है। क्रोमोफोम क्या करता है? रंग को निर्धारित करता है, निर्धारित करता है। क्रोमोफोर क्या करता है? रंग को निर्धारित करता है। और एक्सोक्रोम क्या करता है? रंग के हल्केपन और गहरेपन को दिखाता है। जब प्रकाश पड़ता है किसी भी कलर पर तब क्या होता है? वो हल्का है या गहरा है, मतलब रंग के हल्केपन और गहरेपन के लिए कौन उत्तरदायी होगा? तो हम क्या बताएंगे? एक्सोक्रोम। और एक्सोक्रोम क्या है? डाई का एक घटक है। एक्सोक्रोम क्या करता है? ये रंग के हल्केपन और गहरेपन के लिए उत्तरदायी है। रंग के हल्केपन और गहरेपन को, गहरेपन को दिखाता है। रंग के हल्केपन और गहरेपन को कौन प्रदर्शित करता है? तो हम बताएंगे एक्सोक्रोम। और जो क्रोमोफोर है ये क्या करता है? रंग को निर्धारित करता है कि इस पर लाइट पड़ने के बाद ये किस कलर का हमें दिखेगा। अब हम क्या देखेंगे? डाई के टर्मिनोलॉजी को देखेंगे। ये तो हो गए डाई के कंपोनेंट, डाई के घटक क्रोमोफोर और एक्सोक्रोम। अब हमें क्या देखना है? डाई के टर्मिनोलॉजी शब्दावलियों को देखना है। दूसरा हमें क्या देखना है? डाई के टर्मिनोलॉजी, डाई की टर्मिनोलॉजी क्या देखना है? डाई की टर्मिनोलॉजी। टर्मिनोलॉजी मीन्स आप लोग समझ रहे हो शब्दावली। जो हमारा जो textile है इसमें शब्दावली को क्या कहते हैं? टर्मिनोलॉजी कहते हैं। इसमें कौन सा शब्द यूज किया जाता है। और यहाँ से एक पॉइंट ध्यान रखिए, यहाँ से हर बार आपको मैच करने वाले क्वेश्चन यहाँ से मिलेंगे। आप लोग एग्जाम देना, वहाँ पर देख लेना कि जो डाई की टर्मिनोलॉजी है यहाँ से हमेशा मैच वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैच करने के लिए आते हैं। पहला हम क्या देखेंगे? Wetting agent. पहला क्या देखना है? Wetting agent.
वेटिंग एजेंट आप लोग एक साइड में यहाँ पे नाम दे दिया रहता है, दूसरी साइड ये क्या करता है, इसको दिया रहता है। तो नाम के आगे जो मैं लिखवा रही हूँ यहाँ पे कि क्या काम है इसका, क्या होता है, वो हमें ध्यान रखना है। वेटिंग एजेंट क्या होता है, रंग को पानी में घुलने में मदद करता है। क्या करता है वेटिंग एजेंट का क्या काम है, रंग को पानी में घोलने में मदद करता है। ये रंग को पानी में घोलने में मदद करता है। फिर बता रही हूँ आप लोगों को, यहाँ से मैच करने के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आप लोग ध्यान देना, मेरा पढ़ाने का काम है, आप लोगों को ध्यान से पढ़ने का काम है। तो मैं जो जो मुझे इम्पॉर्टेंट लगता है बहुत ज़्यादा, वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि यहाँ से किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहाँ से मैच क्या आते हैं। वेटिंग एजेंट का क्या होगा हम बताएंगे, रंग को पानी में घोलने का काम करता है, रंग को पानी में घोलने वाला प्रतिकर्मक भी है ये। एजेंट मीन्स क्या होता है, प्रतिकर्मक होता है। दूसरा क्या देखना है हमें, दूसरा देखना है क्रॉकिंग। क्रॉकिंग और इसी नेम से एग्जाम टाइम में भी पूछा जाता है, इसका hindi इंग्लिश नेम नहीं होता, जिस नेम से यहाँ पर पढ़ा रही हूँ उसी नेम से आप लोगों को एग्जाम में भी देखने को मिलेगा। क्रॉकिंग में क्या होता है, रंग रंग रगड़ एवं घर्षण की वजह से हल्का हो जाना क्या कहलाता है, क्रॉकिंग कहलाता है। अगर hindi में भी आपको लिखा मिलेगा तो इसी टाइप का लिखा मिलेगा, इसका अलग से नेम नहीं है, क्रॉकिंग या फिर क्रॉकिंग ऐसे hindi में लिख दिया रहेगा। क्रॉकिंग क्या करता है, रंग रगड़ एवं घर्षण की वजह से हल्का हो जाना, रंग का रगड़ और घर्षण की वजह से हल्का हो जाना क्या कहलाता है, क्रॉकिंग कहलाता है। रंग का रगड़ एवं घर्षण की वजह से हल्का होना, हल्का होना क्या कहलाता है, तो हम बताएंगे क्रॉकिंग। क्रॉकिंग मीन्स क्या होता है, रंग का रगड़ और घर्षण की वजह से हल्का होना। तीसरा क्या है, तीसरा हमें देखना है माइग्रेशन। क्या है तीसरा, माइग्रेशन। माइग्रेशन भी आपको ऐसे ही लिखा मिलेगा, hindi में लिखा रहेगा तब भी माइग्रेशन रहेगा, इंग्लिश में रहेगा तब भी आपको माइग्रेशन ही मिलेगा। माइग्रेशन क्या होता है, रंग का स्थानांतरण, रंग का स्थानांतरण।
आपको एग्जाम टाइम में रंग का स्थानांतरण देखने को मिले या सिर्फ स्थानांतरण मिले, तब भी हम माइग्रेशन को कहाँ मिलाएंगे, स्थानांतरण पर ही मिलाएंगे। रंग का स्थानांतरण या ओनली स्थानांतरण, तो कहाँ मिलाओगे माइग्रेशन को, स्थानांतरण पर। और स्थानांतरण से क्या मतलब होता है, जैसे कोई कोई कलर होते हैं ना कि उसमें से कलर छूटता है, तो हम जब कलर को कोई कपड़ा रहता है उसको हम धुल देते हैं। मान लो कि एक ही जो एक ही ड्रेस है हमारा, उसमें दो कलर है, मान लो कि येलो है और रेड है, तो येलो का रेड पर धुलने पर जो येलो कलर है या फिर रेड कलर है उसका छूटने के बाद येलो पर आना ही क्या होता है, स्थानांतरण, माइग्रेशन कहलाता है। रंग का स्थानांतरण, रंग को स्थान बदलना, मतलब जो रंग है उसका स्थान परिवर्तित हो जाना, एक जगह से दूसरी जगह पर जाकर टिक जाना ही क्या होता है, रंग का स्थानांतरण कहलाता है। अब दूसरा हमें देखना है फेडिंग, और ये क्वेश्चन में पूछा भी गया है। आप लोग प्रीवियस ईयर के अनसॉल्व को उठाना और वहाँ से जो, जो भी डाई के टर्मिनोलॉजी है यहाँ से मैच करने वाले क्वेश्चन को सॉल्व करना। सारे, सारे जितने भी आपको यहाँ पर दिख रहे हैं सब कुछ आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। फेडिंग, फेडिंग मीन्स क्या होता है? फेडिंग का मतलब होता है धूप के प्रभाव से रंग के, रंग का जो कलर है उसका हल्का होना। फेडिंग क्या होता है? धूप के प्रभाव से रंग का हल्का होना। धूप के प्रभाव से रंग हल्का होना, धूप के प्रभाव से रंग हल्का होना क्या कहलाता है? फेडिंग कहलाता है। अगला क्या है? बाइंडर्स। बाइंडर्स है, और बाइंडर्स में हम जानते हैं बाइंडर्स क्या होता है, बंधक होता है। इसको क्या करते हैं, कपड़ों को बांध के और रंग, रंग और कपड़ों को क्या करते हैं, बांधते हैं। क्या होता है बाइंडर्स मीन्स क्या होता है, बंधक। बाइंडर्स क्या होता है, बंधक रंग के पक्कापन के लिए ये यूज किया जाता है। दूसरा क्या है, मैट, मैटमेरिज्म। तीसरा क्या है, मैटमेरिज्म। मैटमेरिज्म। फेडिंग पूछा गया है, मैटमेरिज्म भी पूछा गया 2015 या फिर 2016 में, मुझे क्लियर याद नहीं है, बट ये दोनों पूछा गया है, फेडिंग और मैटमेरिज्म दोनों पूछा गया। मैटमेरिज्म क्या होता है, एक ही रंग का प्रकाश में अलग-अलग दिखना। मैटमेरिज्म को हम कहाँ पे मिलाएंगे, एक ही कलर का प्रकाश में अलग-अलग दिखना, एक ही रंग का, एक ही रंग का प्रकाश में अलग-अलग दिखना, अलग अलग दिखना क्या होता है, मैटमेरिज्म होता है। मैट मैटमेरिज्म मीन्स क्या होता है, एक ही कलर रहेगा बट जब हम उसको प्रकाश में, सनलाइट में देखेंगे तब क्या होगा, या फिर ऐसे ही आर्टिफिशियल लाइट में देखेंगे तो हमें क्या दिखेगा, एक ही कलर रहेगा बट वो अलग अलग कलर हमें दिखेगा। ऐसे कपड़े, ऐसे जो फैब्रिक है आप लोगों ने भी देखे होंगे, उसे हम क्या कहते हैं, मैटमेरिज्म कहते हैं। अगला क्या है, फोस्टिंग है। अगला है चौथा क्या है, चौथा नहीं होगा, यहाँ पे जो सीक्वेंस है ये उलट पुलट हो गया है बट मैं ऐसे ही लिख दे रही हूँ, आप लोग अपना सीक्वेंस लगा लेना वहाँ पे। अगला क्या है, फोस्टिंग है, फॉरेस्टिंग है। ये क्या होता है, तुषारण इसे hindi में कहते हैं। ये तुषारण, तुषारण नाम आपको मिले या फिर फोस्टिंग मिले तो फोस्टिंग को hindi में क्या कहते हैं, तुषारण कहते हैं। इसमें क्या होता है, इसको हम कहाँ से मिलाएंगे, घर्षण रगड़ से रंग में बदलाव, घर्षण एवं रगड़ से रंग में बदलाव, घर्षण एवं रगड़ से रंग में बदलाव क्या कहलाता है, फोस्टिंग या फिर तुषारण कहलाता है। ये इतने पॉइंट क्लियर हो गया और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। इसको आप लोग रट लेना और यहाँ से रिलेटेड क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लेना। अगला हमें देखना है, अगला हमें क्या देखना है, अगला है स्पेक्ट्रोमीटर। अगला क्या है, स्पेक्ट्रोमीटर। स्पेक्ट्रोमीटर लिखा आ गया तो हम इसे किस में मिलाएंगे, हम इसमें रंग के तापमान से मिलाएंगे, रंग का तापमान। इस स्पेक्ट्रोमीटर को कहाँ से मिलाओगे, रंग का तापमान। अगला देखना है हमें, अगला क्या है, अगला है हाइपोस्पोकिंग एजेंट। अगला क्या है, hypo smoking scoping agent, scoping agent. इसको किससे मिलाएंगे, तो प्रिंट के क्षेत्र में पानी की मात्रा को बढ़ाता है जिससे कपड़े पर रंग चढ़ने को बढ़ावा मिलता है। ये क्या करता है, हाइपोस्पोकिंग एजेंट क्या करता है, प्रिंटिंग के क्षेत्र में पानी को, पानी की मात्रा को बढ़ाता है जिससे जो कलर है वो अच्छा चढ़ता है, पक्का चढ़ता है। ये हमें ध्यान रखना है। हाइपोस्पोकिंग एजेंट क्या करता है, ये प्रिंट के क्षेत्र में मतलब छपाई के क्षेत्र में पानी को बढ़ाता है। ये, ये क्या करता है, प्रिंट के क्षेत्र में, क्षेत्र में पानी को बढ़ाता है, पानी को बढ़ाता है, जिससे कलर अच्छा चढ़ता है, जिससे कलर क्या होता है, बहुत ही अच्छा चढ़ता है। इसे हम क्या कहते हैं, हाइपो स्पोकिंग एजेंट कहते हैं। अगला क्या देखना है हमें, कैरियर्स। क्या देखना है, कैरियर्स, कैरियर्स, कैरियर्स का क्या काम है, और यहाँ से बार बार बता रही हूँ, मैच करने के लिए बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कैरियर्स क्या होता है, पॉलिएस्टर रंगने में प्रयोग किया जाता है। कैरियर्स का प्रयोग कहाँ करते हैं, पॉलिएस्टर को कलर करने में करते हैं। पॉलिएस्टर रंगने में, रंगने में प्रयोग करते हैं। पॉलिएस्टर का, पॉलिएस्टर को रंगने में किसका प्रयोग किया जाता है, कैरियर्स का प्रयोग किया जाता है। अब जो है क्या है, अब जो हम टर्मिनोलॉजी पढ़ रहे थे डाई के, ये हुआ हमारा कंप्लीट। बट यहाँ पे कुछ नोट्स आपको बताने हैं, कुछ मेन पॉइंट बताने हैं। यहाँ से असर्शन और रीजन में क्वेश्चन पूछा जाता है, कथन और कारण में। कथन और कारण में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये बताना है। सबसे ज़्यादा जो टफ लगता है वो असर्शन और रीजन लगता है मुझे। आप लोगों को क्या टफ लगता है मुझे नहीं पता। यहाँ से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो बहुत ही ज़्यादा अंदर से पूछे जाते हैं। क्या हमें देखना है असर्शन और रीजन में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। rangai एवं छपाई में पहले तो हम देख लेते हैं असर्शन और रीजन में कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। rangai के समय फेन या झाग का आना rangai के असमानता को दर्शाता है। rangai में जो, जो भी कलर हम यूज कर रहे हैं उसमें अगर झाग आ गया तो वो हमारे कपड़े पर अच्छा नहीं चढ़ता है और वो फैलता भी बहुत ज़्यादा है और कलर में क्या लाता है, असमानता लाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया है असर्शन एंड रीज़न में। तो आप लोग यहाँ पर नोट कर लो इस बात को कि जिस भी कलर में झाग आ गया वो हम, वो कलर हमारे लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, उससे कलर में असमानता आएगी और क्या होगा, झाग आने से जो कलर है वो फैलेगा। ये पॉइंट याद रखना है आपको। क्या रखना है, rangai के समय, rangai के समय झाग, झाग को क्या कहते हैं इंग्लिश में, फेन, झाग या फिर फेन का आना, का आना क्या होता है, rangai में असमानता को दिखाता है। rangai में असमानता, असमानता को दिखाता है।
rangai में असमानता को कौन सा दिखाता है, क्या दिखाता है, तो हम बताएंगे। रंगते टाइम अगर जिस रंग का हम यूज कर रहे हैं उसमें फैन या फिर झाग आ गया तो। अब यहाँ पे एक पॉइंट और देखना है हमें, ये तो असर्शन और रीज़न की बात हो गई, यहाँ से इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब हमें क्या देखना है, rangai एवं छपाई के पर्यावरण हितैषी तरीके, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि पर्यावरण के लिए कौन सा rangai अच्छा माना जाता है, मतलब इन्वायरमेंट के लिए अच्छा होता है, कौन सी rangai ऐसी होती है। Rangai एवं छपाई के पर्यावरण हितैषी तरीके, rangai एवं छपाई पर्यावरण हितैषी तरीके। हितैषी से समझ आ रहा है ना, जो हमारे इन्वायरमेंट पर बैड इफेक्ट ना डाले उसी को हम क्या कहते हैं, पर्यावरण हितैषी कहते हैं, पर्यावरण के लिए अच्छा हो। इसमें क्या क्या आएगा, डिजिटल छपाई आ जाएगी, इसके अंतर्गत क्या आएगा, डिजिटल, डिजिटल छपाई। यहाँ से ऑप्शन वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं छांटने के लिए। बिना पानी के प्रयोग की rangai, बिना पानी के प्रयोग की rangai। और क्या है अगला है प्लाज्मा प्रौद्योगिकी, प्लाज्मा प्रौद्योगिकी। अभी मैं आप लोगों को नैनो टेक्नोलॉजी और प्लाज्मा टेक्नोलॉजी नहीं पढ़ाई हूँ, उसको भी पढ़ा दूंगी एक दिन। एक दिन की क्लास में दोनों टेक्नोलॉजी कंप्लीट हो जाएगी। प्लाज्मा टेक्नोलॉजी के अंतर्गत क्या आता है और नैनो टेक्नोलॉजी के अंतर्गत क्या आता है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बट आज का जो क्लास है ये हुआ हमारा कंप्लीट। सो मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक आप लोग एंजॉय के साथ पढ़िए, अच्छे से पढ़िए। Thank you.